नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्केश मार्च 2023 के आपके शंपुन राशी फल के बारे में शुरुआत करते हैं आज की पंचांग्शी दोसों आज दिन मंगलवार अक्केश मार्च 2023 कृष्ण बचकर महाश्यति थी रात्री के 10 बचकर 35 मिर्ट रहेगा उश्पुपरांती परती पदाती थी प्रारम हो जाएंगी पुरुभादरपता नाम करनाचदर शाम के 5 बचकर 25 मिर्ट रहेगा उश्पुपरांती उत्तर वात प्रदा नम का नचतर प्रारम हो जाएंगे यह की बात करें возьmiة तो दोस्तों फेझन शुब नाम का शुवियोग supports 200 के और 12 संधोर्स पराफ क्या करों शाम के 5 बचकर 4 मेंट तक और दोस्वों चंदरमा ऐगा दोपर के 12 बचकर 10 मेंट लेकर दोपर के 12 बचकर अंठावड मेंट तक और दोस्वों शूरी दिन मीन राशी पर चार्ज करेंगे तो ऐ दोस्वों सके शाहत बात करते हैं जो गरहों की स्थी है और जो चंदरमा शूरी की स्थी है आप शुबी की राशी पर आप शुबी की कुंडली पर कौन कौन शूरी परभाव डालने वाले हैं या शुमे आने वाले 24 घंटों का शुमे आपका लव लाइप, स्वास्त क केरियर और धन को लेकर सतियां केश्य वजद होंगी इन शबी के बारे में जानेंगे पूरे विस्तार्षी तो दोस्टों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और इने अंत तक दिहांश देखिएगा तो आई दोस्टों बात करते हैं पूरे विस्तार्षी दोस्टों आप को बता दे कि दिन्चरिया के मुताबित तरीकेशे वैतित होगी कोई खुशकवरी भी मिलने वाली है अपना हर काम योजना पतरीकेशे करना तथा अपने कारियों के प्रति एक अगर रहना आप शिभी को शफलता देगा जिए दोस्टों कुछ नजदिकी अथवा शमय निकाले इस ये मानसिक शांती बनी रहेगी आपकी किशी वैक्तिकत बात को लेकर प्रिवार में कोई तनाव हो शकता है दोस्टों बहतर होगा कि अपने शभाव के कोई भी जो ऐसे लक्षन है जो कि दूसरों को कश्ट दे सकते हैं दोस्टों ऐसे लक्षन को आप वै जिन्तन यश में जरूर ही करना चाहिए जिह दोस्टों विद्यारते के लिए जो शमय हैं बहुत अच्छा शमय होगा अपने पढ़ाई पर आप ध्यान दें शमय आपके लिए बहुती जबरजस्त है आप अपने आश पास की लोगों से अच्छी खाशिश शाहता और अच्छाने की जमता बरकरार है जिहां दोस्टों इनके कारण आप किवल उन्ही प्रजनाओं में निवेश करेंगे जो भईश में आपके लिए काफ्षी लाबकारी श्यापिद होगा दोस्टों आप शिपी को बता दें कि आपमें बहत्री प्राकृतिक योगता है लेकिन अगर कोई आपके आशपास आपको खुद की देखबाल के बारे में याद दिलाने वाला नो हो तो आपको खुद का ही ख्याल नहीं रहता लेकिन यह भी आप याद रखें कि आपका श्वास्ति आपके लिए शब्शी बड़ा निवेश है अगर आपमें कभी इस तरक की न अत्रंग होगे जिया दोस्तों आपका दिमाग काफी मुक्त रहेगा और आप दिखावेशे परभाइद हुए बिना शच्चे प्यार और शच्चे शमन्द की तलाश में रहेंगे दोस्तों आप शबी को पता दें कि पिछले शमे में कड़वे अनुभूवों को रुकावट नो बनने दें अगर आपको डर लग रहा है तो दोस्तों शावधानिश ही आप आगे बड़े यह जो शमे है आप शबी के लिए आपके कारे शितर में आपके शितारे आपके शाथ देंगे यह आपके वित्ति जरुतों के लिए काफी संजजनात्मक रहने वाला है जी है दोस्तों आप शबी को बता दे कि यह कारे प्रणाली में जो भी आपके शमन है उनमें आपको थोड़ा शा इर्ष्या बन शकता है लेकिन दोस्तों यह में आपको श्रतक रहना है इसलिए जो भी आपके केरियर के लिए हनिकारक है उन्षी यह में आपको शमल कर रहना चाहिए शादी दोस्तों यह में आपके लक्ष आगे बढ़ने शेयक गरता बनी रहेगे दोस्तों यह में प्रणों शेया आप दूर रहे और वर्तमान पर आपको ध्यान देना ये जो समय है आप शिवी के लिए काम में फोकस बढ़ाने की आप कोशच करें दोस्तों डे कामों को अन्जाम तक पहुचाना आप शिवी के लिए येस्ट में संबभ होगा जोगे दोस्तों आने वाले भूचर के लिए आपके बहुत ती येस्चिया रहेंगे शादी दोस्तों गिनेजी केहते हैं कि येस्चिया में आपकी जोस्तिती होगी वह अनुकुल रहेगी मार्केटिंग पर थोड़ा सा ध्यान दे ओनलाइन गतिवधियां आप शिवी के लिए फायदेमन शाविद होगे दोस्तों येस्चियो में कोई महत्पों शुझना आपको मिल सकती है पेशों के लेन देन के लिए जो शमय है आपके लिए उप्यूप नहीं है तो थोड़ा शुर इंतजार करना आपके लिए बहतर रहेगा शादी दोस्तों चात्रों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना होगा वाईपार में कोई बड़ा ओडर भी मिलने की शमहोना बन रही है नोकरी करने वाली लोगों को अपने काम पर अधिक ध्यान देना होगा क्योंकि दोस्तों गलतियां होने की शमभावना बन रही है इसलिए सचित रहें और शबी कारियों की आप जांज परदाल करके ही आगे बढ़ें शादी दोस्तों याश में इस दिन के अगर आपके करियर को लिकर बात करें आपके वह वह शाय की तो दोस्तों बीजनेश शमभावना जदातर काम याश में ठीक शही पूरे हो जाएंगे प्रतियस परदाश मंदी काम करने की आपकी जो रूची है वाईश में बढ़ने वाली है दोस्तों आपको शफलता उनमें मिलेगी शरकारी शिवारत लोगों को पबलिक डिलिंग करते शिमें विशेश ध्यान रखना है दोस्तों याश में आपके केरियर के छित्र के लिए जो शमय होगा केरियर शमन्दी महशूज होने वाली जो भी आपकी चिंता है उनमें अभी आप विचार नो करें जो की प्रजक्ट चल रहा है केवल उस पर आप ध्यान दें इनमें आपको भरिश में शुफलता मिलने की परबल शंभावना बढ़ रही है शाति साथ दोस्तों हम आप शिभी को बता दें कि यश में आप शिभी के लव लाइप के लिए जिवन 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 के लिए जब तक आगे नहीं बढ़ती है तब तक लोगों के शाथ चर्चा करने से आप बची जी है दोस्तों ये आपके आने वाली भुष के लिए और आपके चरितिर के लिए शबशिव महत्मुन शाविद होंगे शाथी दोस्तों आपके श्वास्त यानि शेहत के लोगर बात करें तो शारी कमजोरी दूर करने के लिए खान पान में आपको बदलाव करना चाहिए जो आपके शेहत को लेकर अच्छे है दोस्तों उन्हीं चीज़ों का शेवन करना आपके लिए बहुत ही फायदमन शाविद होंगे श्वास्त आपका उत्तम बना रहेगा किशिवरकार की चिंता ना करें बश आपको अपनी जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है अपने जरुरत की चीज़ों का ही शिवन करना है वयाम योगा आदी पर आपको ध्यान देना चाहिए कि दोस्तों यही चीज़ है जो कि आपको आने वाले भष में भी उर्जावान बना कर रखेगा जी है दोस्तों आज के दिन आप शिवी का भागी शाली रंग रहेगा गुलाबी और भागी शाली अंक रहेगा चार